स्वागत है आप सभी का फिर एक बार Cric Crak में यार। BBL के मुकाबले बड़े जबरदस्त जा रहे हैं। उम्मीद करते हैं जो प्रिडिक्शंस करी जा रही हैं, जो आपको रिकॉर्ड्स बताए जाते हैं, उसका आप अच्छे से फायदा उठा पा रहे होंगे और बढ़िया विनिंग्स आप कर रहे होंगे यार। अब एक और मजेदार मुकाबला आ गया है, एक तरफ है मेलबर्न स्टार्स और दूसरी तरफ भिड़ेगी Perth Scorchers. अब पर्थ की टीम के साथ वेरी अनलकी सीन्स यार, मतलब क्या हुआ, मैच भी पूरा नहीं हो पाया तो नो रिजल्ट में चला गया मुकाबला। लेकिन मेलबर्न तो क्या बुरी तरीके से हारा यार, पहला मुकाबला खेले थे और आ, इनका जो नेट रन रेट चल रहा है नेगेटिव पांच का चल रहा है, तो काफी खराब हालात में चल रही है मेलबर्न रेनिगेट्स, माफ कीजिएगा मेलबर्न स्टार्स की टीम यार। लेकिन इस मुकाबले की क्या क्या रिपोर्ट्स हो सकती हैं, कैसे कैसे फैंटेसी के लिहाज से कौन कौन से बढ़िया खिलाड़ी रहेंगे, स्टैट्स के अनुसार और लॉजिक के अनुसार एक बढ़िया सी टीम बनाएंगे। लेकिन उससे पहले फटाफट से वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि ये सारी मेहनत सिर्फ आपके लिए है ताकि आप एक बढ़िया सी टीम आ, हमारी सहायता से नहीं, खुद की सहायता से खुद ब खुद आप बना सके, इसलिए यही हम प्री रिकॉर्डेड शोज आपके लिए लाते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं। अब इस मुकाबले में होगा क्या, यह है सेवेंथ मैच खेला जाएगा एमसीजी में, द जी में, मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड में। और वेदर की रिपोर्ट आप भी जानते हैं, आजकल ऑस्ट्रेलिया में वैसे टेम्परेचर थोड़ा सा कमी नजर आ रहा है, लेकिन बारिश के आसार ज्यादा नहीं है, तो मात्र 10% के आसपास क्लाउड्स क्लाउड होवर करते नजर आएंगे आपको, लेकिन बारिश के आसार तो नहीं बनेंगे, तो एक अच्छी खबर है वेदर के लिहाज से। अब पिच की रिपोर्ट क्या कहती है, एमसीजी एक बैलेंस ट्रैक माना जाता है, जहां पर एवरेज स्कोर 160 के आसपास का नजर आता है आपको। आ, इस BBL का पहला मुकाबला खेला जाएगा तो आप 170-75 तो एक्सपेक्ट करेंगे। एक बैलेंस ट्रैक इसलिए क्योंकि ये तेज गेंदबाज यहां पर काफी अच्छा करते ही करते हैं शुरुआत में, जहां बॉल थोड़ी बहुत लहराती है, अच्छा बाउंस मिलता है, लेकिन क्योंकि एमसीजी है, ये बड़ा मैदान है, स्पेशली जो स्ट्रेटर बाउंड्रीज हैं काफी ज्यादा बड़ी हैं और उस लिहाज से स्पिनर्स को भी यहाँ पर विकेटें मिल जाती हैं। बैट्समैन अटैक करने के चक्कर में विकेट गवा करके चला जाता है। तो स्पिनर्स हो गए, तेज गेंदबाज हो गए, बल्लेबाज हो गए, सबके लिए कुछ ना कुछ है, कद्दू कटेगा सब में बटेगा। चेस करना, फर्स्ट बैटिंग करना ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, डिपेंड करेगा कि फर्स्ट इनिंग का स्कोर कितना लग रहा है। पिच की रिपोर्ट तो हमने आपको बता दी है, उस अनुसार एक बढ़िया सी फैंटेसी टीम भी बनाते हैं। कहां बना रहे हैं अभी, इस एप्लीकेशन का नाम स्टार 11 है, जो आपको इंटरफेस नजर आ रहा है। अगर आप सब लोग डाउनलोड करना चाहते हैं, पिन कमेंट में हमने आप, इनका जो है यहाँ पर लिंक दे रखा है, आप वहां से डेफिनेटली डाउनलोड कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन का जो डब्बा है जहां पर BBL 2023 लिखा है, उसके नीचे हमारा टेलीग्राम चैनल का लिंक है, हमारा private VIP Telegram channel free of cost, आप जहां पर टीम्स पा सकते हैं, आप उससे जुड़ सकते हैं, या फिर स्टार 11 एप्लीकेशन के लिंक वहां पर मिल जाएंगे और व्हाट्सएप चैनल, सारे के सारे लिंक्स हमने वहां पर प्रोवाइड कर रखे हैं, तो जुड़ना मत भूलिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं। विकेट कीपर्स में हमारे पास, वैसे आपको बता दूं मैं, ये टीम बनाई जाएगी उन खिलाड़ियों के बेसिस पे जो जेन्युइनली खेल सकते हैं, हवा में कोई टीम नहीं बनाई जाएगी, जो एक्चुअली खिलाड़ी खेलेंगे या खेल सकते हैं उन्हीं के बेसिस पे बढ़िया सी टीम बनाएंगे, हेड टू हेड की एक सैंपल टीम। चलिए शुरुआत करते हैं। विकेट कीपर में हमारे पास है Josh Inglis, Sam Harper, Sam Whiteman squad में है, लेकिन खेलने के आसार इनके नहीं बनेंगे। जॉश इंग्लिस के बारे में क्या कहना चाहेंगे, जबरदस्त रिकॉर्ड्स हैं इनके भाई जॉश इंग्लिस के। आ, इस वेन्यू पे भी अच्छा खेलते हैं और हेड टू हेड में भी अच्छा खेलते हैं। इस हेड टू हेड में इनकी एवरेज है 33 और अगर आप हेड टू अगर आप वेन्यू की बात करेंगे तो वहां पर भी काफी जबरदस्त इनके रिकॉर्ड्स हैं। तो आ, रन के बेसिस पे, रन्स बनाने के बेसिस पे जो इन्होंने पास्ट में परफॉर्मेंसेस दिखा रखी हैं, हम जॉश इंग्लिस को जरूर बैक करके चलेंगे। और रिसेंट फॉर्म भी आपने आ, देखा ही है, इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया में शतक लगाया था, तेज तरार 110 रन लगाए थे, उससे पहले भी 42 लगाया था। एक बढ़िया विकल्प हो जाएगा आपके लिए और जॉश इंग्लिस को बैटिंग अपॉर्चुनिटी भी अच्छी खासी मिल जाएगी, तो उनको तो बैक करना क्रूशियल है। सैम हार्पर इसकी खिलाड़ी है, मे बी आप जेल के लिए ट्राई कर लें, लेकिन आ, बहुत कंसिस्टेंट नहीं है। उनकी एवरेजेस जो है तेईस पंद्रह की मेंटेन होती है वेन्यू और हेड टू हेड में, तो ज़्यादा दरकिनार आप कर देंगे तो ज़्यादा दिक्कत वाली कोई बात नहीं है। आगे चलते हैं बैटिंग सेक्शन में, जहां पर एश्टन टर्नर है, जैक क्रॉली अवेलेबल नहीं है, जो बर्न्स भी अवेलेबल नहीं होने वाले इस गेम के लिए। वो लास्ट गेम खेले जरूर थे, लेकिन इस गेम के लिए जो बर्न्स अवेलेबल नहीं है। हिल्टन कार्टराइट, इसके नाजी, हॉब्सन, जैक फ्रेजर, यहाँ पर ये कहाँ से आ गया यहाँ पर फ्रेजर? अच्छा ये मेरे ख्याल से एक सेकंड में इनका नाम चेक कर लेता हूँ, ये कौन सा, ये टॉम रॉजर्स है, माफ कीजिएगा, फ्रेजर देख करके मैंने कहा यार ये रेनेगेड्स के प्लेयर कहाँ से आ गए। थॉमस रॉजर्स का नाम जरूर नजर आ रहा है, लेकिन रिकॉर्ड इतने बढ़िया नहीं है तो हम दरकिनार करेंगे। अब देखिए बल्लेबाजी में बहुत सारे ऑप्शंस तो है नहीं यार, लेकिन हिल्टन कार्टराइट को जरूर बैक करेंगे। हिल्टन कार्टराइट की पैदाइश, पैदाइश आप कह लीजिए, अगर BBL के अगर आप पैदाइश की बात करेंगे तो सिर्फ मेलबर्न में ही रहे हैं यार, और मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड में ही सारा BBL खेले हैं और यहाँ पर बढ़िया बढ़िया एवरेज मेंटेन करके चलते हैं। हिल्टन कार्टराइट फॉर श्योर एक बढ़िया विकल्प रहेगा, स्पेशली ग्लेन maxwell अवेलेबल नहीं है इस गेम के लिए, तो कप्तानी करेंगे मार्कस stonis, और हो सकता है कि हिल्टन कार्टराइट को बढ़िया चांस मिल जाए बैटिंग करने का। लास्ट गेम में भी बढ़िया स्कोर लगाया था, तो कहीं ना कहीं इस मैदान पे, स्पेशली इस मैदान को ध्यान में रखते हुए मेरे लिए हिल्टन कार्टराइट बढ़िया विकल्प रहता है। और बल्लेबाजी में देखिए अब एश्टन टर्नर इस मैदान पे 160 की स्ट्राइक रेट मेंटेन करके चलते हैं, लेकिन बैटिंग करने के आसार कितने आएंगे कितने नहीं आएंगे, थोड़े से क्वेश्चन मार्क्स हैं। इसके नाजी एक विकल्प हो सकता है, लेकिन रिकॉर्ड्स तो इनके भी खास नहीं है, तो अभी के लिए एक बार टीम प्रीव्यू आपको दिखाते हैं। दो ही विकल्प हमने लिए हैं इंग्लिश विकेट कीपर में, और बल्लेबाजों में हमने कार्टराइट को बैक कर लिया है। आगे चलते हैं ऑलराउंडर्स में, मार्कस stonis बैक करेंगे। मार्कस stonis के जबरदस्त रिकॉर्ड्स हैं इस वेन्यू पे, आ, इनकी जो एवरेज है 33 की है और स्ट्राइक रेट भी 140 के आसपास मेंटेन करते हैं। मार्कस stonis इस मैदान पे आपको फोकस में रखने ही पड़ेंगे और आप तो कप्तानी भी करेंगे, हो सकता है चार पे बैटिंग भी आ जाए, तो stonis का तो एक बढ़िया विकल्प रहेगा ही रहेगा, इनको तो आप फॉर श्योर बैक करेंगे। ना मिचेल मार्श अवेलेबल है, ना ग्लेन maxwell अवेलेबल है, तो कहीं ना कहीं इन चीज को आप ध्यान में जरूर रखिएगा। इमाद वसीम भी अवेलेबल नहीं है अभी, एस्टन एगार भी अवेलेबल नहीं है। एरन हार्डी जरूर से बैक करेंगे। एरन हार्डी के वैसे कोई स्टैट्स खास नहीं है, ना हेड टू हेड में ना फिर वेन्यू पे, लेकिन बस क्योंकि BBL है और BBL के राजा हैं एरन हार्डी, बैटिंग भी तीन पे करते हैं, हो सकता है थोड़ी बहुत बॉलिंग भी कर जाए, तो बढ़िया विकल्प रहेगा आपके लिए एरन हार्डी का। इसके अलावा वेबस्टर जरूर नजर आते हैं। अब अगर आप grand leauge खेल रहे हैं तो वेबस्टर का एक डेफिनेटली बढ़िया विकल्प रहेगा। वेबस्टर एक्सपेक्टेड है, या तो तीन पे खेलेंगे या पांच पे खेलेंगे, और थोड़ी बहुत बॉलिंग भी एक्सपेक्टेड है। तो ब्यू वेबस्टर इस मैदान पे ठीक ठाक सा आप परफॉर्मेंस एक्सपेक्ट कर सकते हैं।
बड़ी कमाल की बात है। अब हम टीम बनाने की कोशिश कर रहे हैं, हम प्लेयर सेलेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ऑलराउंडर सेक्शन भी खत्म हो गया, लेकिन खिलाड़ी अभी तक हम चार ही पिक कर पाए हैं, जहां पर दो ऑलराउंडर्स में हमने हार्डी और stonis को बैक कर लिया है। टीम को खत्म तो करना ही पड़ेगा और ये प्रॉब्लम पिछले साल की प्रॉब्लम है। पिछले साल भी हम जब लाइव शोज करते थे ना, हम बड़ा परेशान होते थे कि यार मेलबर्न स्टार्स का जब भी मैच आता है हमारी टीम ही खत्म नहीं होती है, प्लेयर ही नहीं मिल पाते हैं हमको। अब सेम प्रॉब्लम हमें आज फेस हो रही है, टेंशन की कोई बात नहीं है, टीम तो बढ़िया सी बनाएंगे। चलिए आगे चलते हैं बॉलिंग सेक्शन में हारिस रऊफ को पिक करेंगे। इस वेन्यू पे कमाल करते हैं हारिस रऊफ, एमसीजी द जी पे, मेलबर्न के ग्राउंड पे नौ मुकाबलों में पंद्रह विकेटें हैं इनकी यार, और हेड टू हेड में भी डिसेंट विकेट्स ले रखी हैं इन्होंने। सात मुकाबलों में ग्यारह विकेटें आप के आसपास आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो हारिस रऊफ एक बढ़िया विकल्प बनेगा और स्क्वाड में वापसी कर चुके हैं हारिस रऊफ, तो खेलेंगे ये वाला मुकाबला, पक्की बात है, पक्की खबर है। आ, इसके अलावा अगर आप देखते हैं जेसन बेरेंडॉर्फ इस मैदान पे वेरी सरप्राइजिंगली बड़ा खराब खेलते हैं, पांच मुकाबलों में सिर्फ एक विकेट निकाली है और इस बेसिस पे मे भी आप ड्रॉप करने की सोचे, लेकिन बेरेंडॉर्फ ऐसा गेंदबाज है जो शुरुआत में आता है, विकेट चटकाता है और स्पेशली जिस तरीके का अभी टॉप ऑर्डर नजर आ रहा है मेलबर्न का, कुछ कह नहीं सकते यार, काफी बैटिंग हल्की नजर आ रही है, तो बेरेंडॉर्फ हो सकता है अच्छी विकेटें ले जाए। एंड्रू टाई जरूर बैक करेंगे, Andrew Tye head to head में बहुत बढ़िया खेलते हैं एंड्रू टाई। अगर आप मेलबर्न स्टार्स के खिलाफ बात करते हैं, पंद्रह मुकाबलों में सत्ताईस विकेटें हैं, कमाल रिकॉर्ड है इनके। सीवीसी के विकल्प बनेंगे डेफिनेट तरीके से और आप इनको फोकस में रखें, डेथ बॉलिंग करके जाने वाले हैं एंड्रू टाई। मैथ्यू केली, अगर मैथ्यू केली खेलते हैं ना तो मैथ्यू केली को फोकस में जरूर रखिएगा। Matthew Kelly head to head में तीन मुकाबलों में दस विकेटें हैं और इस वेन्यू पे भी एक मुकाबला खेल के तीन विकेट चटकाई हैं, तो केली एक बढ़िया विकल्प रहेंगे, लेकिन केली नहीं खेले थे लास्ट मुकाबला, तो आप चेंजेस ना एक्सपेक्ट करिएगा, तो यही ज्यादा बढ़िया होगा। मार्क्स टेकटी खेलते नजर आने वाले हैं। आपको बता दूं मैं इस मुकाबले के लिए नेथन कुल्टर नाइल भी अवेलेबल नहीं होने वाले हैं, तो कुल्टर नाइल भी अवेलेबल नहीं है इस गेम के लिए, maxwell भी अवेलेबल नहीं है, थोड़ा सा आप ध्यान रखिए। मार्क्स टेगटी को यहाँ पर गेम टाइम मिल सकता है इस मुकाबले में। डेथ बॉलिंग बढ़िया करते हैं, एडलेड स्ट्राइकर से इस टीम में अब ये आ चुके हैं और एक बढ़िया लीड बॉलर की भूमिका निभाते भी नजर आएंगे, तो मार्क्स टेगटी का एक बढ़िया विकल्प बनेगा। अब और कौन से बॉलर बच जाते हैं हमारे पास, ओली स्टोन भी अवेलेबल नहीं है इस गेम के लिए, तो ध्यान रखिएगा उन्हीं की जगह आपको हारिस रऊफ खेलते नजर आएंगे। जॉयल पेरिस का विकल्प है या फिर जेसन बेरेंडॉर्फ, झाई रिचर्डसन तो बैक करने पड़ेंगे। अब अच्छी बात है झाई रिचर्डसन एनीवेज एक से दो विकेटों के लिए आप बैक करके चलेंगे। BBL में one of the highest wicket takers भी ये रहते हैं जब भी ये खेलते हैं अभी पिछले दो तीन साल से, तो रिचर्डसन बढ़िया रहेंगे। अब तीन खिलाड़ी हमें बैक करने के बाद टीम प्रीव्यू देखते हैं। चार चार का कॉम्बिनेशन हमारा बन चुका है, चार खिलाड़ी मेलबर्न से, चार खिलाड़ी हमने पर्थ से रख लिए हैं। अगर आप बॉलिंग सेक्शन देखेंगे तो काफी सॉर्टेड सा नजर आ रहा है बॉलिंग सेक्शन मुझे। बेरेंडॉर्फ हालांकि जरूर हम ऐड कर सकते हैं इस बॉलिंग लाइनअप में, लेकिन बल्लेबाज हमें और लेने पड़ेंगे। अब बैटिंग में आते हैं तो मुझे लगता है अब टर्नर लेने पड़ेंगे। लॉरी इवांस में बैक जरूर करता हूं, लेकिन लॉरी इवांस बैटिंग छह पे कर रहे हैं, एज अ फिनिशर देख रहे हैं।
Perth Scorchers की टीम उनको, तो वो थोड़ा सा मेरे लिए डाइसी हो जाता है। एस्केनाजी हो गए विकल्प में, हॉब्सन नीचे आ रहे थे बैटिंग करने, लार्किन का विकल्प बनेगा मेरे ख्याल से। ब्यू वेबस्टर को तो बैक करना ही पड़ेगा। ब्यू वेबस्टर ऑलराउंडर में हमें मिल जाएंगे, बैटिंग भी करेंगे बॉलिंग भी करेंगे, तो एक अच्छा विकल्प रहेगा एमसीजी में। आ, इसके अलावा एस्टन टर्नर या फिर लॉरी इवांस, मैं कहूँगा टर्नर ज़्यादा बेहतर लगेंगे क्योंकि स्ट्राइक रेट भी अच्छा है इनका और बैटिंग भी थोड़ी ऊपर करने आएंगे लॉरी इवांस से। आ, तो अभी के लिए एक बार टीम प्रीव्यू देखते हैं। पांच पांच का कॉम्बिनेशन हमारा तैयार हो चुका है। एक विकेट कीपर है, दो बल्लेबाज, तीन ऑलराउंडर्स और चार बॉलर्स। यहाँ पर अगर आप देख सकते हैं, यहाँ पर बॉलिंग सेक्शन तो हमारा काफी सॉर्टेड है। बल्लेबाज में जेन्युइन जेन्युइन बल्लेबाज हैं सारे के सारे हमारे, तो ऐसा नहीं है कि ऑलराउंडर में कोई सात आठ पे आ रहा है। आ, तो हमारे पास एक दो तीन चार पांच छह बैटर हो चुके हैं। अब इस टीम को देख के ऐसा लगता है कि मे बी दोनों टीम में से किस पे ज्यादा दाव खेलना चाहिए। कोई भी एक अच्छा बल्लेबाज हमें अब पिक करना है। सैम हार्पर हो सकते हैं, काफी रिस्की हो जाएगा। बैटिंग सेक्शन में फिर जो बर्न्स नहीं है, लॉरी इवांस नीचे आएंगे, एस्केनाजी का विकल्प बच रहा है फिर हमारे पास पिक करने के लिए। तेज तरार बैटिंग करते हैं लेकिन रिकॉर्ड्स कुछ खास है नहीं इनके। ऑलराउंडर्स में देखते हैं तो यहाँ पर फिर डॉसन बच जाते हैं, तो फिर घूम फिर के हमें यहाँ पर आना पड़ेगा एस्केनाजी या फिर लॉरी इवांस पे। इवांस आते हैं नीचे, एस्केनाजी आते हैं ऊपर, एस्केनाजी को बैक कर लेते हैं। बड़ी मुश्किल से टीम बन चुकी है हमारी। ग्यारह खिलाड़ी आपके सामने हैं। जॉश इंग्लिस विकेट कीपर में, बल्लेबाजों में हमने टर्नर, साथ ही साथ एस्केनाजी और हार्ड कार्टराइट को बैक कर लिया है। ऑलराउंडर्स में हमारे पास हमारे पास हार्डी हैं, वेबस्टर हैं और stonis है फॉर ऑलराउंड एबिलिटीज यार। और बॉलर्स में हमने टाई रिचर्डसन, हारिस रऊफ और स्टेगेटी को स्टेगेटी को हमने बैक कर लिया है। जेसन बेरेंडॉर्फ इस टीम में मिसिंग है। जेसन बेरेंडॉर्फ को रखने के लिए क्या यहाँ पर बलि दी जाए, दी जा सकती है? ऑनेस्टली मैं तो यहाँ पर फेवर में हूं उस चीज के। टर्नर को छोड़ दें या फिर एस्केनाजी को छोड़ दें। एस्केनाजी आएंगे ऊपर की तरफ, हार्डी तीन पे आएंगे और इंग्लिश चार पे आएंगे। हम एनीवेज एक ओपनर छोड़ रहे हैं तो एस्केनाजी को हम ले सकते हैं। टर्नर आएंगे पांचवा। बात यह है क्या हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं, अगर हम बेरेंडॉर्फ ले रहे हैं तो फिर एक ओपनर को छोड़ने का लॉजिक बिल्कुल ठीक बैठेगा एस्केनाजी का। एस्केनाजी ले रहे हैं तो फिर उनको छोड़ने का लॉजिक बड़ा सही बैठ रहा है। आ, मैं इस पिच को, एमसीजी की पिच को और बाउंस को फोकस में रख करके एस्केनाजी को फिर ड्रॉप कर देता हूं, आ, क्योंकि मैं बेरेंडॉर्फ से ज्यादा विकेटें और फैंटेसी पॉइंट्स एक्सपेक्ट कर रहा हूं यार, तो हमने बेरेंडॉर्फ को रखना ज्यादा बेहतर समझा है। चलिए अब आगे चलते हैं सीवीसी के विकल्प में। देखिए जो भी फर्स्ट बॉलिंग करे उसका आप सीवीसी ट्राई करेंगे थोड़ा बेहतर हो जाएगा, लेकिन अभी के लिए इस टीम को देखते हुए मुझे ऐसा लगता है एक तो एरन हार्डी अच्छे विकल्प रहेंगे आपके stonis, लेकिन stonis की बॉलिंग की कोई गारंटी नहीं है, बॉलिंग कितनी करेंगे नहीं करेंगे। टाई तो बढ़िया आपका कप्तानी का विकल्प रहेगा ही रहेगा। इनफैक्ट हारिस रऊफ भी मुझे अच्छे लग रहे हैं। वेन्यू पे नौ मुकाबलों में पंद्रह विकेटें हारिस रऊफ की, तो टाई और राउफ इन दोनों पे ज्यादा फोकस रह सकता है। grand leauge में आप स्टेगेटी ट्राई कर सकते हैं, स्टेगेटी भी आपके तुर्क का पत्ता साबित हो सकते हैं और हार्डी तो सेफ बन ही जाएगा, लेकिन आ, मैं फोकस कर रहा हूं यहाँ पर एंड्रू टाई एज अ कप्तान और वाइस कप्तान यहाँ पर हारिस रऊफ के साथ चलते हैं, इस टीम को सेव करते हैं। और ये जो नजर आ रहा है आपको यार, इनवाइट कर लीजिए अपने दोस्तों को, जितने लोगों को इनवाइट करेंगे उतना ज्यादा आपका कैश रिवॉर्ड आपको मिलेगा। आप एंजॉय कर सकते हैं स्टार इलेवन एप्लीकेशन पे। अगर आपको भी डाउनलोड करना है तो लिंक हमने पिन कमेंट में पिन कर रखा है, आप वहां से ले सकते हैं। डिस्क्रिप्शन के डब्बे से आपको हमारा टेलीग्राम चैनल, जहां पर लगातार आपको अपडेट्स मिलती है, लाइव टीम्स जो जो बनाते हैं हम आपको प्रोवाइड करवा देते हैं free of cost. WhatsApp channel है, जो भी लिंक चाहिए आपको सारे डिस्क्रिप्शन के डब्बे में मिल जाएंगे। और ये हमारी टीम अब बन चुकी है, आप देख लीजिए, एक विकेट कीपर है, दो बल्लेबाज, तीन ऑलराउंडर्स और पांच बॉलर्स। कप्तान हमने करा है यहाँ पर टाई को, वाइस कप्तान राउफ, आप रिवर्स भी कर सकते हैं। टीम तो बन गई है, प्यार नहीं मिला आपका। फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए यार, दरख्वास्त है आपसे, आपके लिए ही पेशकश लाए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को जरूर से दबाइएगा। इतना सारा प्यार देते हो उसके लिए तहे दिल से शुक्रिया। लाइव में जरूर जुड़िएगा, लाइव में आपको कुछ इंसाइट जरूर मिलेंगे और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना मैंडेटरी हो जाता है, तो टेलीग्राम पे जरूर जुड़िए, डिस्क्रिप्शन में उनका लिंक मिल जाएगा। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, टाटा सिया, टेक केयर, बहुत बहुत शुक्रिया इतना प्यार देने के लिए, सब्सक्राइब जरूर करिएगा।